नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel ibex study में। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं geography के कुछ MCQs, कुछ क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्जाम्स में बहुत ही काम आने वाले हैं। तो चलिए देर न करते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं। क्वेश्चंस है, पहला क्वेश्चन है, ज्वार भित्ति से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन है, भूकंप क्रिया से उत्पन्न एक ज्वारीय तरंग, बी तटीय क्षेत्र में रेत का एक जमाव, सी उच्च ज्वार तल से ठीक ऊपर एक प्रवाल जमाव, ऑप्शन डी एक नदी के मुहाने से बहाव के विपरीत चलने वाली ज्वार तरंग। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, एक नदी के मुहाने से बहाव के विपरीत चलने वाली ज्वार तरंगों को हम क्या करते हैं, ज्वार भित्ति कहते हैं। यानी एक नदी का जो मुहाना है वहाँ से बहाव जो आ रहा है, पानी का बहाव जो आ रहा है, उसके विपरीत जो भी चलने वाली ज्वार तरंगें होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, ज्वार भित्ति कहते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से युग्म निम्नलिखित में से कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? नंबर एक, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, मकर रेखा साढ़े छाछठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, तीसरा अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जीरो डिग्री देशांतर, नंबर चार दक्षिणी ध्रुवीय वृत्त साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश। पहला ऑप्शन है केवल पहला सही है, बी दूसरा तीसरा सही है, सी पहला दूसरा तीसरा सही है और डी कोई भी नहीं है। तो इसका जो सही उत्तर है वह है option number B, option number B. तो ऑप्शन नंबर बी में क्या है, दूसरा और तीसरा। यानी देखिए मकर रेखा जो साढ़े छाछठ डिग्री है वो गलत है और अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा वो गलत है। ठीक है, कर्क रेखा जो होती है, अब इन सब का बता दें, कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर होती है, मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर होती है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो होती है वो 180 डिग्री देशांतर रेखा को हम कहते हैं। किसको कहते हैं? 180 डिग्री देशांतर रेखा को हम अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहते हैं। अच्छा, इसका निर्धारण कब किया गया था? तो सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में इसका निर्धारण किया गया था और यह बेरिंग जल संधि के समानांतर टेढ़ी मेढ़ी खींची गई है। क्या किया गया है? यह बेरिंग जल संधि के समानांतर टेढ़ी मेढ़ी खींची गई है। इसमें कितने मोड़ हैं? सात मोड़ हैं। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा इसमें सात मोड़ हैं। यदि कोई व्यक्ति इस रेखा के पश्चिम से पूरब की ओर पार करता है तो एक दिन कम हो जाता है और जब पूर्व से पश्चिम की ओर पार करता है तो एक दिन बढ़ जाता है। ठीक है, और जो दक्षिणी ध्रुवीय वृत्त है वह साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिण अक्षांश को हम कहते हैं और ये अंटार्कटिक वृत्त भी कहा जाता है दक्षिण अक्षांश को। ठीक है, दक्षिणी ध्रुवीय वृत्त को। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ सूर्य की किरणें कभी भी समकोण पर नहीं होंगी? ऑप्शन ए है Srinagar, option B Mumbai, option C Chennai, option D Thiruvananthapuram. तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर ए श्रीनगर। ठीक है, देखिए सूर्य की किरणें कहीं भी समकोण पर नहीं होंगी। श्रीनगर पर क्या होता है, श्री श्रीनगर उत्तरी ध्रुव पर है, तो उत्तरी ध्रुव पर और यह भूमध्य रेखा से ज़्यादा से ज़्यादा दूरी पर है, इस वजह से यहाँ पर कभी भी समकोण पर सूर्य की किरणें नहीं पड़ती हैं, क्योंकि यह भूमध्य रेखा से दूरी पर है, अधिक दूरी पर है और यह ठंडे प्रदेश ध्रुवों की ओर है। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ऑस्ट्रेलिया में सबसे लंबा दिन कब होगा? 21 जून, 22 सितंबर, 22 दिसंबर या 23 मार्च को? तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर सी 22 दिसंबर। देखिए ऑस्ट्रेलिया में जो सबसे लंबा दिन होगा वह 22 दिसंबर को होगा। क्यों? <clears throat> ऑस्ट्रेलिया में सबसे लंबा दिन इसलिए होगा क्योंकि इस तिथि को सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, यानी 22 दिसंबर को जो सूर्य की किरणें होती हैं वह मकर रेखा पर क्या होती हैं, लंबवत पड़ती हैं। चूँकि ऑस्ट्रेलिया दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, अतः इस तिथि को दक्षिणी गोलार्ध में दिन बड़े व रातें छोटी होती हैं। ठीक है, तो ऑस्ट्रेलिया में सबसे बड़ा दिन 22 दिसंबर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। कहाँ से कहाँ तक की ओर जाते हुए दिन और रात की अवधि में अंतर बढ़ता जाता है? ऑप्शन ए भूमध्य रेखा ऑब्लिक ध्रुवों या ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर, दूसरा है कर्क रेखा से भूमध्य रेखा की ओर या मकर रेखा से कर्क रेखा की ओर। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, भूमध्य रेखा से जब ध्रुवों की ओर हम चलते हैं तो दिन और रात की अवधि में अंतर क्या होता है, बढ़ता जाता है। ठीक है, हमेशा दिन और रात की अवधि में क्या हो जाएगा, अंतर बढ़ता जाएगा। भूमध्य रेखा कहाँ है? पृथ्वी, देखिए ये पृथ्वी है, पृथ्वी के बीचों बीच यहाँ पर ये भूमध्य रेखा है, जीरो डिग्री अक्षांश बोलते हैं जिसको। इधर होते हैं ध्रुव, ये ऊपरी पॉइंट ये ध्रुव का है, नीचे भी ध्रुव। ठीक है, तो जब हम भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर ऊपर की ओर चलते हैं तो ये दिन और रात की अवधि जो होती है वो क्या होती है, इसमें अंतर दोनों बढ़ता जाता है। ऐसे ही जब नीचे की ओर जाएंगे तो अभी अंतर क्या हो जाएगा, बढ़ता जाएगा दोनों में। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, ओ निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? ठीक है, ऑप्शन क्या है? कर्क तथा मकर रेखा से परे सूर्य की किरणें कभी भी लंबवत नहीं होती। ऑप्शन बी, ध्रुवों पर छह महीने का दिन होता है।
सी, शीत अयनांत के समय सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है। डी, जब सूर्य भूमध्य रेखा पर लंबवत होता है तो इस स्थिति को विषुव कहा जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है option number C. Option number C इसका शीत अयनांत के समय सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत नहीं होता है। ठीक है, यह कथन क्या है? नहीं है, सत्य नहीं है। पहला कथन देखिए, कर्क और मकर रेखा से परे सूर्य की किरणें कभी भी लंबवत नहीं होती हैं। ठीक है, यानी कर्क रेखा पर ही पड़ती हैं या मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं। दूसरा क्या कह रहा है, ध्रुवों पर छह महीने का दिन होता है। ठीक है, ध्रुवों पर छह महीने का दिन भी दिन होता है और भूमध्य रेखा पर <clears throat> ऐसे ही पड़ता है ऊपर नीचे, उत्तरी ध्रुव में छह महीने का दिन छह महीने के रात है। ठीक है, तो ध्रुवों पर छह महीने का दिन होता है। ठीक है, अगला, शीत अयनांत के समय सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है, तो ये गलत है। ठीक है, जब सूर्य भूमध्य रेखा पर लंबवत होता है तो इस स्थिति को विषुव कहा जाता है। वो भी सही है कि भूमध्य रेखा पर जब भी लंबवत पड़ेगा उसको क्या कहा जाता है? विषुव कहा जाता है। तो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन अगला, ग्रीष्म काल में निम्नलिखित में से किस स्थान पर दिन सबसे लंबा होगा? मुंबई, चेन्नई, श्रीनगर या कोलकाता। ठीक है, तो ग्रीष्मकाल जब है, गर्मी का दिन है, ठीक है, तो गर्मी के दिनों में कौन सा स्थान है जो सबसे लंबा होगा, किस स्थान पर दिन सबसे लंबा होगा? तो इसका जो सही उत्तर है वह है चेन्नई। ठीक है, कहाँ पर होगा? चेन्नई में। चेन्नई पर क्यों होगा? चेन्नई पर इसलिए होगा क्योंकि चेन्नई सबसे नीचे है और चेन्नई सबसे नीचे है और भूमध्य रेखा के एकदम नज़दीक है। यानी अब देखिए भारत के नक्शे में, ये भारत का नक्शा है, तो नीचे यहाँ पर चेन्नई नीचे नीचे यहाँ पड़ेगा। ठीक है, और भूमध्य रेखा हमारे भारत के यहाँ से गुजरी हुई है, तो भूमध्य रेखा सबसे नज़दीक यहाँ है मुंबई, इधर पड़ेगा। ठीक है, श्रीनगर तो सबसे ऊपर, कोलकाता नीचे बगल में, श्रीनगर ऊपर। ठीक है, तो सबसे नज़दीक भूमध्य रेखा के कौन है? ये है चेन्नई। तो जब चेन्नई सबसे नज़दीक है तो ग्रीष्मकाल में सबसे बड़ा दिन किस, इसके नज़दीक होने के कारण सबसे बड़ा दिन चेन्नई में होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। छोटे से छोटे रास्ते से यात्रा करने के लिए एक व्यक्ति को किसका अनुसरण करना चाहिए? नंबर ए है पवनों का, बी नदियों का, सी अक्षांश रेखाओं का, डी देशांतर रेखाओं का। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह है देशांतर रेखाओं का। ठीक है, देशांतर रेखाएं कौन सी रेखाएं होती हैं? अक्षांश रेखाएं और देशांतर रेखाएं होती हैं। देखिए पूर्व से पश्चिम भारत का ये ग्लोब, ये जो विश्व का ग्लोब है उसमें ये भूमध्य रेखा है। ठीक है, पूरब से जब पश्चिम आप चलते हैं, ठीक है, पूरब से पश्चिम तो देशांतर रेखाएं होती हैं, और जब उत्तर से दक्षिण होता है वो क्या होती हैं? अक्षांश रेखाएं होती हैं। तो जब आप पूर्व से पश्चिम चलते हैं, देखिए ये थोड़ा सा जब देशांतर रेखाओं में आप चलेंगे तो इधर कम आपको लगेगा। ठीक है, तो यानी रास्तों का छोटा अनुसरण अगर आपको करना है, छोटे छोटे रास्ते से यात्रा करनी है, तो आप देशांतर रेखाओं का अनुसरण करेंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। ठीक है, तो अगले क्वेश्चन में चलते हैं। आयतन के दृष्टिकोण से वायुमंडल में सबसे महत्वपूर्ण गैसें कौन सी हैं? ऑप्शन ए नाइट्रोजन तथा मीथेन, नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन, ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर बी, नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन। ठीक है, नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन की बात क्यों किया? क्योंकि वायुमंडल में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ही पाई जाती हैं। नाइट्रोजन 78%, कितनी है नाइट्रोजन? 78%, ये नाइट्रोजन है। और दूसरी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कितनी है? ऑक्सीजन की मात्रा है 21%। ठीक है, दोनों मिलाकर 99% हुआ। कितना हुआ? 99%। तो बाकी 1% के अंतर्गत अन्य सभी गैसें आती हैं। ठीक है, अन्य सभी गैसें आती हैं जिसमें से आर्गन zero point nine three, zero point nine three percent किसका होता है? आर्गन का होता है। ठीक है, 0.93 आर्गन हो गया, बाकी अन्य गैसें मिलाकर होती हैं। तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण आयतन के दृष्टिकोण से कौन कौन सी हुई? नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अधिकांश मौसमी घटनाएं कहाँ पर संपन्न होती हैं? ठीक है, तो ए समताप मंडल, बी क्षोभ मंडल, सी क्षोभ सीसा या डी आयन मंडल। तो इसका जो सही उत्तर है वह है बी, ऑप्शन नंबर बी, क्षोभ मंडल। ठीक है, क्षोभ मंडल में अधिकांश मौसमी घटनाएं, जितनी भी मौसमी घटनाएं यानी बादल का बनना, वर्षा होना, ठीक है, जितनी भी हवा तूफान ये सब बनता है, ये सारी चीज़ें कहाँ होती हैं? क्षोभ मंडल में होती हैं। क्षोभ मंडल में ही सारा काम होता है। ठीक है, तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। ठीक है, ऐसे ही वीडियो हम आगे फिर से आपके लिए लेकर आते रहेंगे, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ऑप्शन लगाने के लिए बहुत अच्छे अच्छे तरीके से क्वेश्चन होंगे, आपको बहुत काम देंगे एग्जाम में। ठीक है, तो ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए नमस्कार।